Hello hello everyone, welcome to my YouTube channel Chase Physics. आज हम लोग Mhtcet class 11 का साउंड वेव चैप्टर ले रहे हैं, क्योंकि इस चैप्टर में काफ़ी कम टॉपिक्स है जो आपको कवर करने हैं, जिसमें से एक या दो क्वेश्चन आता है एग्ज़ाम में। अभी के जो सीईटी के टॉपिक्स हुए हैं हाल फिलहाल में ईयर्स में, उसमें साउंड वेव एडेड हुआ है, तो साउंड वेव से एक दो क्वेश्चन आता ही है हर साल। तो इस चैप्टर का स्टडी हमें रिड्यूस सिलेबस के हिसाब से करना है, जैसा कि हमने क्लास 11th और क्लास ट्वेल्थ में किया होगा आपने जब स्टडी कर रहे होगे, तो उस वही रिड्यूस सिलेबस सीईटी के लिए भी अप्लाई है। तो सबसे पहले हम सीईटी के, अ, रिड्यूस सिलेबस के हिसाब से जो जो कंटेंट आपको पढ़ना है, चीज़ें ध्यान रखनी है, उस पर ध्यान करते हैं। तो पहला स्टार्ट करते हैं हम लोग। यहाँ पे जैसे आपको देख स्क्रीन पे दिख रहा होगा वेव। तो वेव क्या है? Wave is disturbance which transfer from one part of medium to another part without actual transfer of flow of matter. तो मैटर का एक्चुअल ट्रांस को ट्रांसफ़र बिना किए, ठीक है, जब एनर्जी एक जगह से दूसरी जगह जाती है, एक मीडियम से दूसरे medium, one part of medium to another part, उसको हम क्या बोलते हैं? वेव बोलते हैं, ठीक है। या एक तरह का ऑसिलेटरी डिस्टर्बेंस भी बोला जाता है वेव को। तो वेव हमेशा क्या ट्रांसपोर्ट करती है? एनर्जी भी करती है और मोमेंटम भी करती है। कुछ नेसेसरी कंडीशन है या प्रॉपर्टी है मीडियम के लिए वेव मोशन से रिलेटेड, वो आपको याद रखना है। जैसे कि medium must possess inertia. Medium क्या पोजेस करना चाहिए? इनर्शिया पोजेस करना चाहिए। हमको इनर्शिया पता है क्या होता है, mass into square of distance. Rotational dynamics में भी वापस रिवाइज करने वाले हो हम, ठीक है। So that its particle can store kinetic energy. Particle क्या स्टोर कर सकता है? Kinetic energy. काइनेटिक एनर्जी क्या होती है? हाफ एम वी स्क्वायर। तो जो वेलोसिटी और मास का फैक्टर होता है ना, इनर्शिया उससे रिलेट होता है। जितना मास ज़्यादा उतना ही क्या होगा, इनर्शिया ज़्यादा बॉडी का, ठीक है। In order to make particle return from original position after disturb, the medium must possess elasticity. हमने इलास्टिसिटी प्रॉपर्टी देखी है, ठीक है ना, तो उसी इलास्टिक प्रॉपर्टी को यहाँ पे बहुत ज़रूरी होता है। वैसे ही टाइप्स ऑफ वेव है, तो वेव जनरली तीन टाइप के हैं। पहला है मैकेनिकल वेव। मैकेनिकल वेव उस वेव को हम बोलते हैं जिसके लिए मटेरियल मीडियम रिक्वायर होता है प्रोपोगेशन के लिए, means which require wave which require material medium so to their propagation, उसको हम लोग क्या बोलेंगे? Mechanical wave. They can travel, they can not travel through vacuum, ठीक है, जैसे कि साउंड वगैरह है, ये ट्रैवल नहीं कर सकते, ये सब ट्रैवल नहीं कर सकते। तो ये हो गया मैकेनिकल वेव। अगला है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव क्या होता है? These are waves which do not require, जैसे कि light wave, light wave transverse wave भी होती है, याद रखो, और जो साउंड वेव होती है वो क्या होती है? लॉन्जिट्यूडनल वेव होती है। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को मटेरियल मीडियम नहीं चाहिए होता। फॉर एग्जांपल एक्सरे भी ले लो या तो रेडियो वेव भी आप लिख सकते हो, लाइट भी है, ठीक है। फिर आता है मैटर वेव। मैटर वेव किससे रिलेट करता है? मैटर वेव उन छोटे-छोटे माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल कौन से होते हैं वो?
इलेक्ट्रॉन होता है, प्रोटॉन होता है, न्यूट्रॉन होता है, ठीक है, एक्सेट्रा। इनसे इनके लिए क्या होता है, behave like wave which are called matter waves. तो सब एटॉमिक पार्टिकल एटॉमिक पार्टिकल्स के भी हम बोल सकते हैं। अगला तो याद रखना तीन चीज़, मैकेनिकल जो इस पर मटेरियल मीडियम रिक्वायर होता है, दूसरा we do not require material medium propagation, तीसरा मैटर वेव जो कि माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स के लिए। फिर अगला है जो हम पढ़ा चैप्टर ही है जो कि है साउंड। साउंड भी एक तरह का वेव होता है, तो कौन से form of energy which produces a sensation of hearing in our eyes ears, ठीक है, हियरिंग इन our ears, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, साउंड वेव बोलेंगे, ठीक है। तो जो वेव होता है बेसिकली ये तीन टाइप के जो साउंड होते हैं रिलेटेड फ्रीक्वेंसी के। पहला होता है इंफ्रासोनिक वेव। इंफ्रासोनिक वेव में वो फ्रीक्वेंसी होती है जो ट्वेंटी हर्ट्ज से कम होती है, तो जो हमें भी ऑडिएबल नहीं होती, ह्यूमन ऑल्सो कैन नॉट ऑडिएबल, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, ट्वेंटी हर्ट्ज से कम इंफ्रासोनिक वेव। दूसरा जो होता है ऑडिएबल वेव। ऑडिएबल वेव्स वो वेव्स हैं जो हमें सुनाई दे सकती है, तो वो कौन से रेंज में लाई करती है, it range lies between twenty hertz to twenty thousand hertz, उसको हम क्या बोलते हैं, ऑडिएबल वेव्स, ठीक है। वैसे ही एक होता है ultrasonic wave, longitudinal waves which having frequency above twenty thousand, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, अल्ट्रासोनिक बोलेंगे, ठीक है, उसको हम लोग बोलेंगे अल्ट्रासोनिक बोलेंगे। अब तो ये आप याद रखना है आपको, बेसिकली टाइप्स ऑफ वेव तीनों या पढ़ के जाने हैं। साउंड वेव के जो तीनों हैं, इंफ्रासोनिक, ऑडिएबल और अल्ट्रासोनिक, इसके रेंज आपको याद रखने हैं, ठीक है। अब हम आ जाते हैं दूसरे पे। दूसरा हमारा है speed of travelling waves. Speed basically अगर सॉलिड के लिए है, सॉलिड की बात कर रहे हैं हम, तो वहाँ पे हमारा जो स्पीड का फॉर्मूला होता है होता है v equals to eta upon D. Eta को हम मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी। पता ना मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी क्या होता है, वो shearing stress upon shearing strain वाला, जो अपने मैकेनिकल प्रॉपर्टी ऑफ सॉलिड में हम पढ़ेंगे भी आगे, ठीक है। आपने पढ़ा भी होगा अपने इलेवेंथ और ट्वेल्थ में मैकेनिकल प्रॉपर्टी ऑफ फ्लूइड और इसमें। वैसे ही जो डी होती है density of medium, density of medium जैसे एयर हो गया उसके लिए क्या है, ठीक है। और अगर स्ट्रिंग्स है, स्ट्रेच स्ट्रिंग्स, जैसे अपने गिटार हो गया, सिटार हो गया, तो वहाँ पे जो फार्मूला अप्लाई होता है वो होता है वी का स्पीड का मतलब under root T by M. तो ये टी होता है ना, टी मतलब होता है, टी के फॉर्मूले में आप एफ भी लिख सकते हो, उसको एम जी भी लिख सकते हो, उसको डब्लू भी लिख सकते हो, उसको एन भी लिख सकते हो, नॉर्मल जो होता है फ्रिक्शन वाले में। तो ये टी क्या होता है, सब अलग अलग वे है, लेकिन एम जी ही आपका फॉर्मूला बनता है। तो टी मतलब टेंशन, और जो नीचे स्मॉल एम दिया है ना, वो नीचे स्मॉल एम होता है मास पर यूनिट लेंथ, या इसको हम लीनियर डेंसिटी भी बोलते हैं, मास पर यूनिट लेंथ या लीनियर डेंसिटी भी बोलते हैं। तो जो लीनियर डेंसिटी है उसका एक अलग फार्मूला भी है, क्या है, पाई आर स्क्वायर डी। अलग फार्मूला क्या है, पाई आर स्क्वायर डी, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है।
और इसके, इस पर रिलेटेड न्यूमेरिकल्स आएंगे। तो टी मतलब आपका टेंशन हो गया, स्मॉल एम मतलब लीनियर डेंसिटी, कैपिटल एम मतलब होगा mass suspended to the string, mass suspended to the string. पता है ना आपने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में सोनोमीटर वन और टू का प्रैक्टिकल किया होगा, जिसमें आप पाँच सौ पाँच सौ ग्राम का वेट ऐड करते थे, तो वहाँ पे आपने सीखा है, ठीक है। याद रखो, कुछ नहीं तो ये याद रखो। जो आर होता है रेडियस ऑफ द स्ट्रिंग होता है, जो जिस वायर पे आप अपना पेपर राइडर रखते थे, पता है ट्यूनिंग फॉक का, और फ्रीक्वेंसी से ट्यूनिंग फॉक से मार के आप आ, उसको गिराने की कोशिश करते थे, ठीक है। वैसा है डी, डी मतलब डेंसिटी ऑफ मटेरियल, जिस वो जो मटेरियल यूज़ किया उसका डेंसिटी। जैसा आगे हम पता करेंगे मर्क्यूरी वगैरह का, तो उससे रिलेटेड जो स्पीड में स्पीड ऑफ ट्रांसवर्स वेव के लिए स्ट्रिंग, स्ट्रिंग के लिए under root T by M, T मतलब टेंशन, फिर जो सॉलिड में है उसमें क्या है ईटा बाय डी। अब आ जाते हैं स्पीड ऑफ लॉन्जिट्यूडनल वेव, मतलब साउंड वेव्स की तरह। तो साउंड वेव के लिए हम लोग क्या फॉर्मूला लिखेंगे, पहला फॉर्मूला है B plus four by three into eta, B plus four by three into eta upon density. तो बी क्या होता है, B stand for bulk modulus, पता है ना बल्क मॉडुलस क्या होता है, नथिंग बट रेशियो ऑफ क्या, volumetric stress upon volumetric strain, volumetric stress upon volumetric strain. और जो ईटा होती है वो आपका मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी, जिसको मैंने बोला अभी shearing stress upon shearing strain, ठीक है। वैसे ही आपका रो मतलब डेंसिटी ऑफ सॉलिड। तो याद रखो ये तीनों ना स्पीड के ही फॉर्मूले, लेकिन ट्रांसवर्स में आपको क्या लगाना है और लॉन्जिट्यूडनल में क्या लगाना है यह आपके न्यूमेरिकल पे डिपेंड करता है, न्यूमेरिकल में क्या पूछा है, ठीक है। वैसे ही जो स्पीड है लॉन्जिट्यूडनल वेव का इन टर्म्स ऑफ लिक्विड वो होता है under root B upon P, मतलब वही डेंसिटी होगा, बी अपॉन रो, रो मतलब डेंसिटी, बी मतलब आपका है बल्क मॉडुलस, ठीक है। तो बल्क मॉडुलस हमको पता ही है, ratio of volumetric stress to volumetric strain, ठीक है। अब आगे हम देखेंगे न्यूटन फार्मूला। तो पता है न्यूटन ने और लैपलेस, सबसे पहले न्यूटन ने जो वेलोसिटी ऑफ साउंड है, वेलोसिटी ऑफ साउंड मतलब स्पीड ऑफ साउंड जो है, उसका प्रोसेस को उसने क्या बोला था कि मान के चला था कि वो प्रोसेस क्या था, आइसोथर्मल प्रोसेस था। न्यूटन ने ऐसा अज्यूम किया था, आइसोथर्मल प्रोसेस था। तो आइसोथर्मल के लिए हम जो ये ईटा का बारे देखते हैं ना, तो उसको हम लोग बी लेते हैं, बी बल्क मॉडुलस। तो हमारा बल्क मॉडुलस किससे रिप्लेस किया था, पी से, बल्क मॉडुलस पी। तो पी मतलब क्या होता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, आपको पता है ना, एच डी जी, आपने मैकेनिकल प्रॉपर्टी ऑफ फ्लूइड में देखा है। पी का फॉर्मूला क्या होता है प्रेशर का, एच, एच मतलब हाइट ऑफ मर्क्यूरी कॉलम जो कि 76 सेंटीमीटर ऐसा होता है। डी मतलब क्या, density of mercury, small G मतलब क्या, जी मतलब ग्रेविटी, ठीक है, ग्रेविटी 9.8। तो ये वैल्यूज सब्सटीट्यूट करके और नीचे जो डेंसिटी है, तो डेंसिटी ऑफ क्या, मीडियम मतलब एयर का, जो 1.293 है, ये सारे वैल्यूज़ न्यूटन ने सब्सटीट्यूट किए तो उसको वैल्यू क्या मिला स्पीड ऑफ साउंड का, 279.9। लेकिन ये क्या था, जो एक्सपेरिमेंटल वैल्यू आई थी ना 332 की, उससे कम से कम 15 से 16% का डिफरेंस पड़ रहा था। तो ये डिफरेंस क्यों पड़ रहा था कि न्यूटन ने क्या अज्यूम किया था कि जो ये स्पीड होता है साउंड का, ये एक आइसोथर्मल प्रोसेस है, मतलब यहाँ पे जो टेम्परेचर होता है वो कांस्टेंट होता है, तो आपका प्रेशर वॉल्यूम में भी कुछ ऐसा इफेक्ट नहीं पड़ता, ऐसा न्यूटन ने माना था। लेकिन लैपलेस ने इसको करेक्ट किया, लैप मतलब जो न्यूटन से भूल हो गई एक तरह से, न्यूटन लैपलेस ने फिर क्या बताया कि ये जो साउंड होता है ना, जब स्पीड ऑफ साउंड जो इसकी फ्रीक्वेंसी होती है ना एक्चुअली इसकी काफ़ी ज़्यादा होती है, मतलब समझो वाइब्रेशन जो ज़्यादा होता है, तो ये वाइब्रेशन जब ज़्यादा होते होता है तो उस वाइब्रेशन के टाइम जो, तो न्यूटन के बाद जब लैपलेस आया तो लैपलेस ने क्या करेक्ट किया, लैपलेस ने यही करेक्ट किया था कि जो प्रोसेस है वो कैसा है, एडियाबैटिक है। एडियाबैटिक है क्यों? क्योंकि हीट एक्सचेंज होता है, हीट एक्सचेंज यहाँ पे होता है, ऐसा न्यूटन ने इसने लैपलेस ने करेक्ट करा था। तो हीट एक्सचेंज अगर हो रहा है तो हम क्या करेंगे, वहाँ पे एडियाबैटिक एक्सपांशन हो रहा है, तो एडियाबैटिक एक्सपांशन हो रहा है तो कैसा हो रहा है, किसके लिए हो रहा है, डायटमिक गैसेस, क्योंकि नेचर में अपने आसपास एटमॉस्फेयर में कौन से गैसेस है, नाइट्रोजन जो कि डायटमिक है, ऑक्सीजन वो भी डायटमिक है, ठीक है। तो डायटमिक का जो रेशियो होता है, एडियाबैटिक रेशियो, वो क्या होता है, सेवन बाय फाइव होता है। तो सेवन बाय फाइव को अगर आप सॉल्व करोगे ना तो कितना आता है, वन पॉइंट फोर वन। तो लैपलेस ने क्या किया, न्यूटन के वो जो फॉर्मूला था ना H D G, H D G upon rho वाला, तो एच डी जी में मल्टीप्लाई कर क्या कर दिया, गामा, गामा, गामा का मल्टीप्लाई कर दिया, मतलब one point four one multiply कर दिया। तो बेसिकली जो 279.9 था उसमें अगर हम one four, one point four one multiply कर देंगे ना तो आपको क्या वैल्यू मिलेगा, 331 मिला था लैपलेस को। क्या मिला था, 332, 331, which was near perfect to experimental observation. Experimental observation के क्या आया था, क्लोज वैल्यू आया था। तो इस तरह से लैपलेस ने करेक्ट किया था। तो हमें याद क्या रखना है, न्यूटन का वैल्यू कितना आया था, 279.9 याद रखो या 280 याद रखो। क्या किया था न्यूटन ने, वाला था आइसोथर्मल प्रिडिक्ट किया था, लेकिन लैपलेस ने क्या करेक्ट किया, गामा फैक्टर ऐड किया, मतलब ये प्रोसेस आइसोथर्मल ना होके क्या है, एडियाबैटिक है, ठीक है। अब क्विकली हम लोग आगे चलते हैं। तो हमें फॉर्मूला क्या मिलता है, gamma P upon rho, gamma P upon rho, याद रखो गामा मतलब adiabatic ratio, C P by C V, P मतलब क्या, प्रेशर, एच डी जी, और वापस नीचे वाला रो क्या है, डेंसिटी है, डेंसिटी ऑफ क्या, मीडियम। तो इफेक्ट का मतलब effect of temperature, speed of sound में टेम्परेचर का इफेक्ट पड़ता है क्या, तो आंसर है यस पड़ता है। कैसे पड़ता है याद रखना है, directly proportional to root two, root T, directly proportional to square root of T. मतलब <clears throat> जैसा जैसा टेम्परेचर अगर आप बढ़-, बढ़ेगा वैसे वैसे स्पीड ऑफ साउंड भी क्या होगा, इंक्रीज हो सकता है, ठीक है, और घटेगा तो डिक्रीज होगा। तो रेशियो यही याद रखना है, formula V equal V directly proportional root T, ये फार्मूला याद ही रखो, या तो V one upon V two equals to under root T one by T two. इस पर बहुत सारे न्यूमेरिकल आपने किए भी है, वापस सी टी में आने वाला है, ठीक है, तो याद रखो। अगला चीज़ है इसी से कि प्रो-, प्रेशर का, तो प्रेशर का इफेक्ट पड़ता है कि नहीं पड़ता, तो if the gas, if the temperature of the gas remains constant so there is no effect of the pressure. अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है तो देयर इज नो इफेक्ट, याद रखो। उसके बाद है ह्यूमिडिटी। ह्यूमिडिटी मतलब क्या, बेसिकली यही याद रखना है कि स्पीड ऑफ साउंड जो होता है इंक्रीज विद क्या होता है, ह्यूमिडिटी इंक्रीज होता है, इंक्रीज। तो स्पीड ऑफ साउंड तो क्यों, क्योंकि जो ये डेंसिटी होता है ना किसका, मॉइस्ट एयर का, वो क्या होता है, डेंसिटी मॉइस्ट एयर का क्या होता है, ज़्यादा होता है कंपेयर टू किसके, डेंसिटी ऑफ ड्राई एयर के, ठीक है। जैसा ओस पड़ गया, ये सब हो गया, तो वहाँ पे डेंसिटी क्या होता था, ज़्यादा हो जाता है। तो ज़्यादा हो गया तो साउंड जल्दी स्पीड में भागेगी क्या, वहाँ पे स्पीड ऑफ साउंड इंक्रीजेस क्या, इंक्रीज होगा, ठीक है। और ड्राई एयर रहेगा तो जो डेंसिटी है वो क्या हो रहेगा, डेंसिटी आपका क्या हुआ रहेगा, लेस हुआ रहेगा, ठीक है, डेंसिटी लेस, तो डेंसिटी का एग्जैक्टली अपोजिट है, ठीक है। तो इसीलिए वी और डेंसिटी क्या है, रिलेटेड है, ठीक है। वैसे ही इफेक्ट ऑफ फ्रीक्वेंसी, तो इफेक्ट नहीं पड़ता, speed of sound in air is independent, speed of sound is independent, याद रखो। अभी शायद से ये साल इसमें भी आया था, अपने स्टेट ट्वेल्थ बोर्ड में भी आया था। फिर प्रोग्रेसिव वेव है, तो प्रोग्रेसिव वेव क्या होता है, प्रोग्रेसिव वेव वो वेव होता है जो travels from one point of medium to the another, उसको हम लोग बोलेंगे प्रोग्रेसिव। तो उसका कैरेक्टरिस्टिक क्या होता है, in progressive all vibrating particles of the medium have same amplitude, याद रखो, पीरियड एंड फ्रीक्वेंसी। तो all progressive wave have medium same amplitude, period and frequency, and phase change from particle to particle, phase phase occur particle to particle. अभी हमने पता है स्टेशनरी वेव में आपने पढ़ा है सुपरपोजिशन ऑफ वेव में y equals to A sine two pi n t plus x by lambda, याद है ना, हमने पता नेगेटिव एक्स डायरेक्शन से आता था और एक पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन से आता था। तो वही फॉर्मूला यहाँ पे वापस आपको याद रखना है, आपने ट्वेल्थ में किया है, सी ई टी मैंने फिर भी यही आपको वापस याद रखना है, वापस ट्वेल्थ में आप करने वाले हो, तो ये फॉर्मूला याद रखो, ठीक है। इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल्स आएँगे आपको, जनरल इक्वेशन यही है आपका, जहाँ पे ए मतलब एम्पलीट्यूड है, पता है ना, तो टू पाई आपको क्या देता है, टू पाई बाय लैम्डा, पता है ना, वो फेज वगैरह देगा। तो वो चीज़ अभी अगर हम देखने वाले भी हैं, तो अभी फ़िलहाल के लिए इतना याद रखो, अगर पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन से आ रहा है, ठीक है, पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन से आ रहा है तो वी टी माइनस एक्स, और अगर पॉजिटिव और नेगेटिव एक्स डायरेक्शन से आ रहा है तो वी टी प्लस, बाकी वो टू पाई बाई लैम्डा वो सब क्या रहेगा, सेम ही रहेगा। फाइव, फाइव मतलब पता ना फेज से रिलेट करते हैं, आगे हम लोग देखने वाले हैं। तो अदर फॉर्म क्या है उसका, y equals to A sine omega t plus K, y equals to A sine omega t plus minus K x. Depend कैसा करेगा, पॉजिटिव से आ रहा है क्या नेगेटिव से आ रहा है। तो यहाँ पे जो लैम्डा होता है, लैम्डा को हम क्या देते हैं, वेवलेंथ, वी को क्या देते हैं हम, वेव वेलोसिटी देते हैं, ठीक है। याद रखो एक पार्टिकल वेलोसिटी होती है और एक वेव वेलोसिटी होती है। तो जो यहाँ पे omega equals to two pi by T है ना, ये एक फार्मूला इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। वैसे के का वैल्यू क्या है, ओमेगा बाई के, ये याद रखना है आपको, ठीक है। ओमेगा क्या होता है, एक तरह से वेलोसिटी ही होता है। वी भी क्या होता है, ओमेगा फ्रीक्वेंसी ले लो, वी को क्या ले लो, स्पीड ले लो, ठीक है। तो याद रखो के का वैल्यू क्या है, टू पाई बाई लैम्डा, आगे आगे हम न्यूमेरिकल में यूज़ करने वाले हैं। और वैसे ही omega by V. Relation between phase difference and path difference, तो फेज डिफरेंस और पाथ डिफरेंस मैंने, मैंने मान लिया फेज डिफरेंस को डेल्टा फाई लिया तो डेल्टा फाई मतलब फाई वन, फाई वन क्या लेंगे, omega t minus k x one, फिर फाई टू को क्या ले लेंगे, omega t plus k x two. तो बेसिकली डिफरेंस क्या होगा फेज का, phi two minus phi one या phi one minus phi two. तो क्या होता है, के ब्रैकेट में x two minus x one. इससे भी न्यूमेरिकल आगे हम लोग का आने वाला है। फिर relation between phase difference and time difference. तो टाइम डिफरेंस में क्या करोगे, जो आपने, अ, ये लिया है पाथ, पाथ की जगह x two minus x one था, तो यहाँ पे टाइम के लिए क्या करोगे, T two minus T one. तो आपका फॉर्मूला डेल्टा फाई क्या हो जाएगा, two pi by T. Intensity याद रखो, इंटेंसिटी से आने वाला है, intensity is inversely proportional to square of distance, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, मैंने सर्कल भी करके रखा है, ठीक है। Intensity is inversely proportional to square of the distance, याद रखो। एनर्जी डेंसिटी क्या होगा, half density omega square A square, half density omega square A square, formula रट के रख लो। फिर रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड है, तो रिफ्लेक्शन में इको भी वगैरह भी आएगा आपका। पहला क्या है, the bouncing back of sound when it strikes a hard surface is known as क्या, रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड। अगर साउंड अगर किसी आगे हार्ड सरफेस से टकरा कर वापस आया है तो इस फिनोमिना को हम क्या बोलते हैं, रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड, हमको भी ये पता है। जैसे कि इको हो जाएगा, तो इको कैसे भी हो सकता है, रूट, अ, स्मूथ सरफेस से भी और या तो रफ सरफेस से भी टकरा के आ सकता है। तो पहला इको में क्या है, इको को हम क्या बोलते हैं, when a person shouts in big empty hall, है ना। हम कभी भी एक बड़े एम्प्टी हॉल में अगर हम शाउट करेंगे तो हमको पता नहीं इको सुनाई देता है। तो बेसिकली जो पहली बार आवाज़ आई रहती है वो हमारी ओरिजिनल साउंड होती है, लेकिन जो दूसरी बार आती है वो क्या होता है, repetition of sound cause by reflection of sound. क्या होता है, cause by we hear the reflection, ठीक है। तो reflected sound of that shout, तो उसको हम लोग रिपीटेशन को क्या बोलते हैं, इको बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इको बोलते हैं। तो याद रखो, person shouts in a big empty hall, we first hear original sound, ठीक है। और फिर आफ्टर दैट क्या सुनते हैं हम, रिफ्लेक्टेड साउंड सुनते हैं उस शाउट का, ठीक है। अब sensation of sound persist in क्या, आवर ब्रेन, कितने टाइम के लिए, 0.1 सेकेंड के लिए होता है। तो to hear a distance echo, हमको क्या चाहिए, एटलीस्ट डिस्टेंस ट्रेवल 0.1 सेकेंड का होता है। तो जो हमारा स्पीड होता है वो टाइम पे, स्पीड ऑफ साउंड कितना है, 344, तो स्पीड किसके लिए, एयर वगैरह के लिए, तो और टाइम कितना है 0.1, तो ये कितना हो गया 34.4। तो जो डिस्टेंस आया कितना है 344.4। तो ये डिस्टेंस अगर हम डि-, डिवाइड करें 2 से, क्योंकि वापस जाएगा फिर आएगा ना टकरा के, तो मिनिमम डिस्टेंस कितना रहना चाहिए 17.2। तो distance will change with temperature, जैसे जैसे टेम्परेचर चेंज होगा, पता है ना स्पीड ऑफ साउंड का और टेम्परेचर का रिलेशन है, वैसे वैसे हमारा क्या होगा, डिस्टेंस चेंज होने पर भी स्पीड ऑफ साउंड में क्या होता है, चेंजेस होते हैं। अब है कैरेक्टरिस्टिक ऑफ साउंड। पहला क्या है, लाउडनेस। पहला क्या है, लाउडनेस। तो लाउडनेस बेसिकली किससे रिलेट करता है, इंटेंसिटी ऑफ साउंड, साउंड की इंटेंसिटी से। तो साउंड की इंटेंसिटी अगर हम डिफरेंस करें तो पहला क्या होता है, आई को अगर हमने दिया इंटेंसिटी ऑफ साउंड, तो आई नॉट क्या होगा, आई नॉट होगा वो मिनिमम फ्रीक्वेंसी या इंटेंसिटी जो जस्ट हम लोग क्या है ऑडिएबल है, मतलब वन किलो हर्ट्ज तक। तो इस इंटेंसिटी को हम किससे डिनोट करते हैं, उसकी यूनिट क्या होती है, बेल। बेल होती है लार्जर इंटेंसिटी के लिए। तो वैसे ही एक होता है डेसीबेल, क्या होता है डेसीबेल, तो डीबी, हाँ डीबी, वो स्पीकर का डेसीबी होता है, डी कितना डीबी का स्पीकर है, ऐसा वगैरह एग्जांपल होता है ना, तो उसको हम लोग बोलते हैं। तो अगर स्मॉल के लिए हम लोग क्या लेते हैं, डीबी लेते हैं, दैट इज डेसीबल। वैसे ही एक फैक्ट और आपको ये याद रखना है कि when intensity of sound double, अगर इंटेंसिटी ऑफ साउंड क्या हो गई, डबल हो गई, तो उसकी लाउडनेस कितने से इंक्रीज होती है, थ्री डीबी से। अगर यही इंटेंसिटी ऑफ साउंड क्या हो गई, चौगुना हो गया, मतलब क्वाड्रिपल हो गई, तो इंक्रीज कितना होगा, सिक्स डीबी। याद रखो ऐसे ही। तो जो हमारा विस्परिंग होता है ना, भुनभुनाना बोलते हैं ना, एक नॉर्मल जैसा, तो ये डेसिबल से हम पता करता है कि अगर हम लोग पता है ना एक दूसरे को एकदम कान में बात बोलते हैं तो कैसा हो जाती है, विस्परिंग बोलते हैं ना उसको, तो कितनी रहती है उसकी साउंड, टेन डीबी होती है, टेन डेसिबल। फिर अगर हम नॉर्मल आवाज़ में बात करें तो कितना होता है वो, सिक्सटी डीबी होता है। कितना होता है, सिक्सटी डीबी। और वैसे ही अगर हम क्या करें, कान, वो जो कार की आवाज़ वगैरह तो हॉर्न बजाते हैं ना वो सब, बाइक का ये सब, ये सब कितनी की इंटेंसिटी होती है उनकी, वन हंड्रेड डीबी की होती है। वैसे ही अगर हम लोग जो ज़्यादा ज़ोर से, मतलब जो हमको साउंड बेयर भी ना कर पाए हम, ठीक है, हम सह भी ना कर पाए, वो सब कितने होती है, वन ट्वेंटी डीबी। नवरात्रि गरबा ये सब टाइम पे होता है ना, ज़ोर ज़ोर से डीजे वगैरह बजता है तो हम सहन भी नहीं कर पाते, तो ज़्यादा डीबी में बजता है साउंड, ठीक है। तो याद रखो लाउडनेस बेसिकली इंटेंसिटी से रिलेट करता है। अगला है आपका पिच। पिच बेसिकली क्या करता है, पिच रिलेट किससे करता है, pitch relates to, pitch relates to frequency of sound, ठीक है। अगर एक शार्प साउंड आपको मिली है तो हाई फ्रीक्वेंसी की, तो अगर हाई फ्रीक्वेंसी का मिल रहा है, ठीक है, तो हम लोग क्या बोलेंगे, जैसे कि बी हो गया, बजिंग ऑफ बी, पता ना हमारे पास मच्छर वगैरह बुनबुनाते रहते हैं, तो बुन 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 बुन, उनकी रेंज काफ़ी ज़्यादा होती है, मतलब पिच क्या होता है उनका हाई होता है, लेकिन उनसे जो आवाज़ होती है वो कैसी होती है, कम इंटेंस, कम लाउडनेस होता है, ठीक है। इसका उल्टा अगर शेर दहाड़ता है तो यहाँ पे मैंने गलत लिखा है, एक्चुअली ये क्या है, लोअर पिच के लिए, क्या है, लोअर पिच के लिए। तो हाई लार्जर लाउड लाउडनेस क्या होता है, उसकी जो पिच क्या होती है, लोअर होती है, लेकिन लाउड क्या होता है, साउंड लार्ज होता है। तो ये चेंज कर लेना, इसको लार्ज कर देना, ठीक है, गलती हो गई यहाँ पे। तो हायर शेर का जो दहाड़ना वगैरह होता है कितना होता है, उसकी पिच क्या होती है दहाड़ की, बहुत ही कम होती है, लेकिन जो उसकी आवाज़ होती है वो क्या होती है, ज़्यादा होती है। तो इसे अब याद रखो। वैसे ही है अगला क्वालिटी। क्वालिटी क्या, property of sound due to which difference between two sound can be made, इसको बोलते हैं हम क्वालिटी ऑफ साउंड बोलते हैं। आगे आपको डॉपलर इफेक्ट है, तो डॉपलर इफेक्ट एक दो तरह का होता है, एक साउंड में होता है और एक लाइट में होता है। तो पहले देखो phenomena of apparent change in frequency of source. Source क्या होगा, कोई हॉर्न, कोई माइक, ट्रेन की आवाज़ जो होता है ना वो हॉर्न, वो सब जहाँ से साउंड आवाज़ आ रही है मतलब, ठीक है, due to relative motion between the source and observer. Observer कौन हो सकता है, हम हो सकते हैं, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, डॉपलर इफेक्ट।
तो उसमें तरह तरह के केसेस आते हैं। पहला केस क्या है, when source is moving and observer is at rest, मतलब अगर सोर्स मूव कर रहा है, मतलब जिससे आवाज़ आ रही है वो क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। कैसे मूव करेगा, दो तरह से हो सकता है, एक ऑब्जर्वर की तरफ मूव, मूव कर सकता है, एक ऑब्जर्वर से अवे मूव कर सकता है। तो उसके लिए फॉर्मूला क्या होगा, एन ए मतलब अपेरेंट फ्रीक्वेंसी। तो क्या होगा, मूविंग अगर ऑब्जर्वर रेस्ट पे है तो बेसिकली वी नॉट क्या होगा, जीरो होगा। तो फॉर्मूला क्या होगा, N into V upon V minus S. क्या होगा, V upon V minus S. वैसे ही अगर सोर्स क्या है, अवे जा रहा है, तो क्या होगा, V plus V S, V plus V S, याद रखो। आगे वैसे ही when source and observer both are moving, when source and observer both are moving, तो क्या होगा, V minus V naught upon V plus V S. तो ऐसे चारों केस के आपको याद रखने फॉर्मूले। आगे जाते हैं हम velocity effect of motion medium का फ्रीक्वेंसी, तो पता ना हवा के बहाव में और हवा के अपोजिट, तो अगर, अगर हम move from source to observer, source से ऑब्जर्वर की तरफ जा रहे, तो ऑब्जर्वर की तरफ जा रहे हैं ना सोर्स से, तो उसमें हवा क्या होगा, पॉजिटिव, हवा का जो स्पीड होता है मतलब वी एयर, वो क्या होगा, जुड़ जाएगा, तो वी प्लस वी एयर, तो वी पर वी एयर हो गया तो आपका अपेरेंट फ्रीक्वेंसी भी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, आपकी अपेरेंट फ्रीक्वेंसी भी चेंज हो जाएगी। तो V plus V, V omega plus minus V naught ऐसा। अगर medium moves from the observer to source, observer to the source, मतलब सोर्स की तरफ आ रहे हैं, तो क्या हो जाएगा, सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो वी माइनस वी एयर हो जाएगा, वी माइनस वी एयर। वैसे डॉपलर इफेक्ट ऑफ लाइट में दिया है, डॉपलर इफेक्ट लाइट में क्या होगा, light of source moving from a stationary wave, then frequency of light wave क्या होगा, अपीयर्स टू बी डिक्रीज, क्या होगा, डिक्रीज। तो अगर डिक्रीज से एक केस भी है, क्या होता है वो रेड शिफ्ट और एक ब्लू शिफ्ट होता है, ठीक है। तो मूविंग टुवर्ड्स द ऑब्जर्वर रहेगा तो शिफ्ट क्या होता है हमारा, वॉयलेट कलर होता है, लेकिन वॉयलेट क्या होता है, अ, वॉयलेट की जो इतनी स्प्रेडेड ना, स्प्रेडनेस इंटेंसिटी हवा में ज़्यादा फैल जाता है, तो उसकी इंटेंसिटी हमें इतनी दिखाई नहीं देती, स्ट्रेंथ नहीं दिखाई देती। तो वॉयलेट के बाद कौन कलर आता है, पहले विबग्योर सीरीज़ में इंडिगो, इंडिगो भी उसका इंटेंसिटी इतना नहीं रहता, लेकिन ब्लू का क्या रहता है, रहता है, तो इसलिए मैं ब्लू आसमान ऐसा नीला ऐसा दिखता है। लेकिन वही अगर moving away from the observer तो लाइट का स्पेक्ट्रम किसकी तरफ झुका हो जाता है, पूरा रेड की तरफ हो जाता है। तो इसलिए हमें सनराइज और सनसेट है ना, सनराइज और सनसेट, सनसेट के टाइम कैसा होता है, लालिमा दिखती है ना ऐसा रेडिश एटमॉस्फेयर में, तो रेड शिफ्ट होता है। तो रेड शिफ्ट क्यों होता है, व्हेन सोर्स क्या होता है, moving away from the observer, ठीक है। तो लाइट फ्रीक्वेंसी क्या होती है, टुवर्ड्स रेड, तो उसको हम लोग बोलेंगे रेड शिफ्ट, और अवे रहा तो ब्लू शिफ्ट। तो दोनों के तरफ वेवलेंथ याद रखो, ठीक है। और लाइट का जैसे मैंने बोल दिया one upon mu plus mu by C, mu मतलब क्या होता है हमारा रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ अप्रोच, मतलब वी भी लिख सकते हो उसको, ठीक है। तो ये हो गया थ्योरी के पार्ट। तो थ्योरी के पार्ट में सबसे इंपॉर्टेंट है न्यूटन्स लॉ, न्यूटन्स फार्मूला, उसके बाद लैपलेस का करेक्शन, और जो इफेक्ट ऑफ ह्यूमिडिटी है, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर है, ठीक है, वो उसके फॉर्मूले, ठीक है, gamma R T by M और एक अंडर रूट टी वाला, ये सब फॉर्मूले आपको याद रखने हैं। इस पर न्यूमेरिकल आएगा आएगा, अगर इस पर नहीं आया तो समझ लो डॉपलर इफेक्ट पे न्यूमेरिकल आएगा। किस पे आएगा, डॉपलर इफेक्ट पे। अब हम कुछ न्यूमेरिकल्स भी देख लेते हैं जो कि आ सकते हैं या पे-, पहले एग्जाम में आ भी गए। जैसे पहला न्यूमेरिकल देखो, ए आई पी एम टी बहुत पहले होता था, प्री मेडिकल टेस्ट, उसमें आया गया है। कौन सा आया है, देखो यहाँ पे है In case of hospital, in a hospital क्या ultrasonic scanner is use to locate क्या ट्यूमर ऑफ अ टिश्यू। तो operation, operating frequency of the scanner क्या है, 4.2 मेगाहर्ट्ज़ है, ठीक है। तो स्पीड ऑफ साउंड कितना दिया है, टिश्यू 1.7 दिया है। तो व्हाट इज द वेवलेंथ, मतलब लैम्बडा पूछा है आपको। तो फ्रीक्वेंसी कितना दिया है, 4.25 इंटू टेन एस टू सिक्स मेगा है ना इसीलिए। और स्पीड, अ, कितना दिया है आपको, 1.7 किलोमीटर। तो किलोमीटर को किसमें करोगे, मीटर में, तो क्या हो गया 1700 मीटर हो गया। अब फॉर्मूला क्या होता है, वी का एन लैम्बडा होता है। हमको क्या चाहिए, वेवलेंथ। वेवलेंथ मतलब क्या होता है, लैम्बडा। तो इसलिए लैम्बडा क्या हो गया, वी बाय एन। लैम्बडा क्या हो गया, वी बाय एन। तो आपको वी भी पता है 17, एन पता है 4.25, तो पता ना 4.25 मल्टीप्लाई बाय अगर 4 करोगे शॉर्टकट ना, तो 17 आता है ना। इसका मतलब क्या है, 17 डिवाइड बाय 4.25 कितना होगा, 17 डिवाइड बाय 4.25 4 ही होगा। तो आंसर आएगा हमारा 4, ठीक है। टेन एस टू माइनस फोर ऐसे ही रखना है। आगे है सेकेंड टाइप का न्यूमेरिकल है, देखो इसमें दिया है a point source emits, point source emits, क्या इमिट्स करता है पॉइंट सोर्स, एक सेकेंड, हाँ, point source emits sound wave equally in all direction in a non absorbing medium. तो 2 पॉइंट्स है पी एंड क्यू, कितने डिस्टेंस पे है, 2 मीटर पे और 3 मीटर पे respectively. What is the ratio of intensity of the sound, what is the ratio of intensity of sound. तो बेसिकली जो इंटेंसिटी होता है वो क्या होता है, डिस्टेंस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो इंटेंसिटी इज इन्वर्सली प्रोपोर्शनल। अभी थोड़ी देर पहले थ्योरी मैंने कराया था कि intensity is inversely proportional to R square. तो आर मतलब डिस्टेंस ही हो गया एक तरह का। तो हमें यहाँ पे क्या दिया है, डिस्टेंसेस दिए, तो इंटेंसिटी को हम क्या लिखेंगे, रेसिप्रोकल है ना, तो इसलिए हम क्या लिखेंगे, I P upon I Q. तो वो क्या हो जाएगा actually D Q upon D P भी हो सकता है। तो डी मतलब डिस्टेंस है, तो डिस्टेंस कितना दिया है, 3 और 2 ना, तो 3 का स्क्वायर 9, 2 का स्क्वायर 4, तो नाइन अपॉन फोर हो गया। तो आंसर क्या है, नाइन अपॉन फोर, ठीक है, यहाँ पे पहला आंसर है। अगला सम दिया वाइब्रेटिंग ट्यूनिंग फॉर्क। पता है ट्यूनिंग फॉर्क क्या होता है, सोनोमीटर 1 2 में एक्सपेरिमेंट किया है आपने। प्रोड्यूसर्स क्या, concentric circular waves on the surface of water. Ripples आता है, रिपेल्स, कोई पत्थर वत्थर मार दो ऐसा। तो the distance between 11 crest is one me-, 1 metre and the velocity of wave of the surface क्या है, 30 मीटर पर सेकेंड है। तो what is the frequency of the tuning fork, what is the frequency of the tuning fork. हमें बेसिकली एन निकालना है, तो एन निकालना है तो हम क्या करेंगे, डिस्टेंस दिया है, लैम्बडा लेते हैं ना लोग, पता है ना नोड और एंटी नोड का ऐसा। तो डिस्टेंस बिटवीन 3 क्रस्ट रहेगा तो 2 लैम्बडा, डिस्टेंस बिटवीन 3 क्रस्ट रहेगा तो 2 लैम्बडा, 11 क्रस्ट रहेगा तो कितना होगा, 10 लैम्बडा, एक एक डिक्रीज होगा। तो 10 लैम्बडा मतलब 11 क्रस्ट कितना दिया है, 1 मीटर दिया है, तो लैम्बडा क्या हो जाएगा, वन अपॉइंट टेन हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। तो अगर हमें लैम्बडा मिल गया वन अपॉइंट टेन, वी हमको पता है, वी कितना दिया है, 30 दिया है, तो 30 अपॉन लैम्बडा, लैम्बडा के वाले कितना है, वन अपॉइंट टेन, तो जो 10 है ऊपर जाएगा ना मल्टीप्लाई में 30 से, तो कितना हो जाएगा, 30 मल्टीप्लाई बाई 10, 300 हर्ट्स, कितना हो जाएगा, 300 हर्ट्स। वैसे अगला क्वेश्चन है देखो वापस इंटेंसिटी से रिलेटेड, तो ये आप कर लेना, ठीक है, ये वापस सेम ऐसे ही है। अब अगला देखो, in a medium the phase difference between two particle separated by distance कितना है, Pi by six phase difference है। If the frequency of the oscillation कितना है? ट्वेंटी फाइव हर्ट्स है। कितना है? Twenty five hertz and the velocity दिया है कितना? हंड्रेड मीटर पर सेकेंड तो find the value of x distance निकालना है। बेसिकली लैम्डा हमको पता है वेवलेंथ क्या होता है? We by N होता है। वही फॉर्मूला यूज़ करना बार बार v equals to n lambda का। तो वी दिया है हंड्रेड और एन दिया है ट्वेंटी फाइव तो हंड्रेड बाई ट्वेंटी फाइव कितना होगा? फोर हो जाएगा। और फेज डिफरेंस का फॉर्मूला क्या होता है? टू पाई बाई लैम्डा क्या होता है? Two pi by lambda into path difference. ये भी मैंने तुमको बताया था, पाथ डिफरेंस और फेज डिफरेंस, फिर पाथ डिफरेंस और टाइम डिफरेंस, याद रखो ऊपर मैंने कराया है, फॉर्मूला में लिखा है। तो हमें क्या दिया है? Phase difference pi by six और पाथ डिफरेंस कितना दिया है? एक्स मान लिया है। तो हम क्या कर सकते हैं? पाई और पाई कट कर सकते हैं, है ना, और सिक्स टू थ्री ज़ा सिक्स कर सकते हैं यहाँ पे, और टू टू ज़ा फोर भी कर सकते हैं, और टू टू कट भी कर सकते हैं। तो फोर क्या आ जाएगा बेसिकली? ट्वेल्व एक्स। तो एक्स क्या हो जाएगा हमारा? एक्स क्या हो जाएगा फोर बाई ट्वेल्व ना, फोर बाई ट्वेल्व क्या होता है? वन बाई थ्री, तो इसलिए हमारा आंसर वन बाई थ्री। अब याद रखो इसी में एक सम आता है कंपेयर वाला, तो कंपेयर वाले के लिए आपको क्या याद रखना है? जनरल इक्वेशन। जनरल इक्वेशन यहाँ पे क्या दिया है? Ten sine two pi, two pi t by thirty plus lambda. तो एक पता है ना किसका फॉर्मूला है? Y equals to a sine two pi n t plus x by lambda, ऐसा वाला है। तो हम क्या करेंगे बेसिकली, हमें क्वेश्चन दिया है, क्वेश्चन में वैल्यू दी है किसके किसके, डिस्प्लेसमेंट कितना दिया है? फाइव सेंटीमीटर। कब? जब टी टाइम कहता है जीरो होता है। तो टोटल फेज कितना, कब कितना होगा, कब? जब टाइम कितना है? सेवन पॉइंट फाइव। तो हमने पहले इक्वेशन लिखा, इस इक्वेशन में अगर मैं टी की वैल्यू जीरो डाल दी तो टी की वैल्यू जीरो डालते पूरा तो जीरो हो गया, तो बचेगा क्या? टेन साइन बचता है और प्लस लैम्डा है ना, तो बेसिकली लैम्डा ही बचा ना, तो लैम्डा किससे मल्टीप्लाई होगा? टेन साइन से ना, तो हमारा फाइव किसके इक्वल हो जाएगा? वाई का वैल्यू दिया है फाइव, टेन साइन पाई, तो फाइव अपॉइंट टेन मतलब वन बाई टू, तो साइन पाई कितना हो गया? वन बाई टू। तो साइन का कौन सा वैल्यू होता है वन बाई टू, हमें पता है ना, sixty, sorry one by two किसका होता है? थर्टी का होता है ना, तो पाई बाई सिक्स। तो हमारा अल्फा क्या आ गया? पाई बाई सिक्स। तो अल्फा आ गया। तो टाइम कितना दिया था हमें अगली बार के लिए? सेवन पॉइंट फाइव दिया है, तो हमने क्या लिख दिया? सेवन पॉइंट फाइव। तो फेज़ हो गया टू पाई और सेवन टी दिया है ना, सेवन पॉइंट फाइव अपॉन कितना है? थर्टी, अपॉन थर्टी, ठीक है, और पाई बाई सिक्स यहाँ पे दिया है। तो इसको कट कर सकते हो आप, कैसे कट कर सकते हो? देखो सेवन पॉइंट फाइव फोर ज़ा, ठीक है, और टू वन ज़ा, तो वन अपॉइंट टू, तो वन अपॉइंट टू पाई है ना, तो इसलिए पाई बाई टू, तो पाई बाई टू और पाई बाई सिक्स अगर आप ऐड भी करो ना, कितना आएगा पता है? टू बाई थ्री आएगा। कितना आएगा? टू बाई थ्री। अगला न्यूमेरिकल देखो, इससे भी न्यूमेरिकल आता है, किससे? वेलोसिटी ऑफ साउंड। मैंने जैसे फॉर्मूला पता ना, v directly proportional root two, तो वही आ गया। देखो इधर, at what temperature the velocity of sound in air is twenty seven degree is double. तो पहले आप क्या लोगे, टू सेवेंटी थ्री केल्विन में कन्वर्ट करोगे ना, तो केल्विन में कन्वर्ट करोगे तो जो भी टेम्परेचर आपका डिग्री में दिया है उसको आप किसमें कन्वर्ट करोगे? केल्विन में। तो टू सेवेंटी थ्री प्लस क्या कर दिया? ट्वेंटी सेवन, कितना हो गया? थ्री हंड्रेड। और रेशियो दिया है V two by V one, V two by V one कितना दिया है? टू दिया है ना, तो इसलिए V two by V one को क्या लिखेंगे हम लोग? अपोजिट ना, under root T two by T one, under root T two by T one. तो T two as it is, T one का वैल्यू आपको दिया है कितना? थ्री हंड्रेड, हमने निकाला ना ट्वेंटी सेवन ऐड करके, तो इसीलिए क्या हो जाएगा, V two by V one का रेशियो लिख दो टू, ठीक है, और टी टू अपने को निकालना है तो टी टू ऐसे ही रखा, और टी वन कितना हो गया twenty seven plus two seventy three, that is three hundred, that is three hundred. तो इसलिए टी टू क्या हो जाएगा बेसिकली टू का स्क्वायर फोर, तब ये स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा हट जाएगा ना, तो टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा फोर, तो फोर इंटू क्या होगा थ्री हंड्रेड, तो कितना आ जाएगा ट्वेल्व हंड्रेड केल्विन, कितना आ जाएगा ट्वेल्व हंड्रेड केल्विन। तो अगर उसको आपके ऑप्शन में अगर आपको डिग्री में दिया है तो आप हमेशा क्या करोगे फिर सेंटीग्रेड में ही लिखोगे। तो सेंटीग्रेड में करने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको केल्विन के वैल्यू से सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो केल्विन कितना है टू सेवेंटी थ्री ना, इसलिए twelve hundred minus two seventy three. फिर स्टूडेंट्स एक क्वेश्चन ये भी आ सकता है डेंसिटी से रिलेटेड, तो पता नहीं जैसे मॉइस्ट एयर उसका हमने बताया था, क्योंकि जो डेंसिटी होती है मॉइस्ट मतलब इसके सूखे के ड्राई एयर की वो क्या होती है कम होती है as compare to moist air, पता है ना। तो हमेशा जो हमारा इसलिए स्पीड क्या होता है एग्जैक्टली फार्मूला उसका उल्टा होता है। देखो यहाँ पे डेंसिटी दिया है, ठीक है, ह्यूमिडिटी, तो, तो एवरेज डेंसिटी ऑफ एयर क्या होता है डिक्रीज होता है ना, तो इसलिए वी वेलोसिटी क्या होगा हमेशा ह्यूमिड का क्या होगा ज़्यादा रहेगा, ठीक है। वैसे ही वापस आ गया गैमा आर टी वाले में, तो आपको दोनों मास दिया है, दोनों मास आपको ऑक्सीजन और हाइड्रोजन, तो पता है ना ऑक्सीजन मतलब ओ टू लिखते हैं हम लोग, तो सिक्सटीन टू का क्या होता है थर्टी टू होता है, वैसे हाइड्रोजन वन इंटू टू, तो इसलिए थर्टी टू बाई टू, तो thirty two by two basically क्या होगा सिक्सटीन, और सिक्सटीन का स्क्वायर रूट क्या होता है फोर, ठीक है। तो ऐसे ही आगे भी सम याद रखो स्टूडेंट, वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा, आप भी बोर हो जाओगे। तो यहाँ पे मैंने भी डॉपलर इफेक्ट के भी कर दिए, म्यूजिकल साउंड से रिलेटेड भी यहाँ पे लिख दिया मैंने। और नीचे देखो साउंड देखो P V, PYQ में मतलब 2020 में क्या आया था, वी इंटू टी वाला, देखो अभी हमने डिस्कस किया था है ना, उससे रिलेटेड सम आया था। वापस देखो टी बाई म्यू, ये भी मैं हमने डिस्कस कर लिया है ऊपर थियरी में। फिर डॉपलर इफेक्ट पे, तो डॉपलर इफेक्ट में पता है ना जो फॉर्मूले आपको लिख के दिए चार important, moving towards, moving away, opposite direction और टूवर्ड्स डायरेक्शन, ठीक है, वो चारों डायरेक्शन से ही फॉर्मूला, और एक जो जनरल इक्वेशन का। तो ये चार इंपॉर्टेंट टॉपिक है न्यूमेरिकल के लिए, मैं जोर से बोल रहा हूँ फिर से बोल रहा हूँ। एक तो न्यूटन फार्मूला और, और लैपलेस करेक्शन, ठीक है। दूसरा चीज़ y equals to A sine two pi N T plus by lambda और एक N T minus x by lambda, positive x और नेगेटिव एक्स डायरेक्शन से, ठीक है। वो रिलेटेड आपको फॉर्मूला याद रखना है, क्योंकि उससे कंपैरिजन से कोई ना कोई रिलेटेड सम आता है। अगर कंपैरिजन से नहीं आया तो किससे आएगा, डॉपलर इफेक्ट इन साउंड या लाइट से। और अगर ये भी नहीं आया तो वेलोसिटी, वेलोसिटी क्या डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रूट टी वाले से, ठीक है, और या तो gamma R T upon M वाले से, याद रखो। तो यही चार पांच फॉर्मूला है, घूम घुमा के यही देगा, या तो A K sine minus omega T, omega propagation constant होता है ना, पता है के प्रोपोगेशन कांस्टेंट होता है ना। तो ये सारे वैल्यू मैंने सम सॉल्व भी किए हैं, प्रीवियस ईयर्स में जो जो क्वेश्चन आया मैंने इस वीडियो में वो भी बना दिया है, मतलब notes. तो अब आपका ये notes भी यही हो गया है, आपको कंटेंट मैंने लिख दिया है रिड्यूस, इससे कोई भी ज़्यादा नहीं आने वाला, और न्यूमेरिकल भी इससे ज़्यादा टाइप से नहीं आएंगे। तो मैंने सारे टाइप्स यहाँ पे कवर कर दिए, आप इसको प्लीज़ प्रैक्टिस कर लो।
notes अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट में लिख देना, ठीक है, ताकि मैं आने आगे ऐसे वीडियो बनाते रहूँ। और आज वाला वीडियो मेरे को ये notes पे बनाना पड़ा था क्योंकि तबीयत मेरी ठीक नहीं थी, इसलिए मैंने बोर्ड पे नहीं आया, इसलिए मैंने यहाँ पे कर दिया। तो प्लीज़ वीडियोस को शेयर करो, लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, इससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा तो मैं आगे और भी वीडियोस बनाते रहूँगा आपके लिए। और आपको notes कैसे लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में डाल देना, तभी मैं आगे के वीडियोस इसी पे बनाऊँगा ऐसे ही notes, ठीक है। और आपको नहीं ज़रूरत होगी तो मैं नहीं बनाऊँगा। तो याद रखो मेरा मोटिव था इस वीडियो का बनाने का, इस चैप्टर का। पहली बात आपको कितना पढ़ना है रिड्यूस सिलेबस के हिसाब से, वो notes मैंने लिख दिए इसमें। आपको किस किस टॉपिक पे न्यूमेरिकल आ सकते हैं, मैंने भी इसमें मैंने वो भी न्यूमेरिकल सॉल्व कर दिए। प्रीवियस ईयर्स में क्या आया था मैंने वो भी सॉल्व कर दिया। तो सब चीज़ आपको यहीं से मिल गई है। तो आपको कोई बुक, दो बुक, तीन बुक नहीं रेफर करनी है। बस आपने अगर मेरा notes पढ़ लिया और उस टाइप के सम देख लिए जो मैंने कराए हैं, उतना ही आने वाला है। एक से दो मार्क ये चैप्टर का आपका फिक्स हो जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा एक घंटा लगेगा इसके सिनॉप्सिस करने में जो मैंने लिख दिया, ठीक है। तो थैंक यू।